आपके फून में जो टेलीग्राम एप है वहां पर जो ऑफिसल टेलीग्राम कर जो अपनी मिलेगा ठीक है तो सिंप्ली से आपके अपने ape और अपन से टेलीग्राम को ख़ैजा इसको पर जुटकर तो यहां पर एक डाल देना है how to use telegram in your laptop यानि कि आप अपने laptop या फिर computer में telegram कैसे use कर सकते हैं देखो android के लिए तो इसका application आता है जिसके मदद से आप अपने mobile में जो है telegram use कर सकते हैं लेकिन अगर आप अपने mobile के telegram को अगर अपने desktop में use करना चाते हैं तो यह आप कैसे कर सकते हैं तो इस video में मैं आपको करके दिखाऊंगा ठीक है तो चलो मेरे साथ इस video को एंड तक देखते हैं और समझते हैं पूरे process को step by step तो guys सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपको अपने laptop के browser में गूगल में search करना है telegram web उसके बाद जो है यहां पे आपके सामने बहुत सारा link आ जाएगा जिसमें से यह जो first वाला link आपको दिख रहा है इस पे आप click कर दो और यहां पे जो है इसका website open हो जाएगा देख सकते हैं यहां पे कुछ ऐसा interface दिख रहा है जहां पे आपको QR code दिख रहा है और लास्क में आपको एक option मिल रहा है login by phone number अब यह क्या है इसको समझ लो आपके phone में टेलिग्राम जो एप है वह उसके थ्रूँ जो है आप QR code को यहां पे scan कर सकते हैं यानि कि आप अपने mobile के जो account है उसको यहां पे QR के मलत से यहां पे transfer कर सकते हैं या फिर अगर आप अपने mobile number के थ्रूँ अगर यहां पे transfer करना चाहते हैं या फिर एक नया account create करना चाहते हैं तो यह जो second वाला option है login by phone number यहां पे क्लिक कर दो उसके बाद देखो यहां पर आप से पूछ रहा है कि आपका कौन से कंट्री है वो सलेक्ट कर लो और नीचे में आपको मोबाइल नमबर डालने को कहा चार रहे हैं तो आप अपने मोबाइल नमबर यहां पर डाल दो नीचे में एक option है keep me sign in तो यहां पर आप check भी रख सकते हैं या uncheck रख सकते हैं इसका मतलब है कि जो भी browser में आप लौग in कर रहे हैं यहां पर यह लौग in ही रहेगा तो अगर आप Cyber Cafe में या फिर दूसरे के Computer में अगर Login कर रहे हैं तो आप इसको Uncheck कर दो अगर आप नहीं चाहते हैं कि यहाँ पर Login ही रहे तो ठीक है अदरवाइस यह आपकी मर्जे उसके बाद नीचे में जो Next है उसके क्लिक कर दो आप देखो आपके Phone में जो Telegram App है वहाँ पर जो Official Telegram का जो Account है वहाँ पर आपको एक OTP मिलेगा ठीक है तो Simply से आपको अपने Mobile के Telegram को Open करके वहाँ पर जो Official Account है उसमें एक OTP आया होगा उसको लाना है और यहाँ पर डाल देना है ठीक है जैसे कि आप यहाँ पर Screenshot में देख सकते हैं तो यही Code आपको मिलेगा और इस Code को यहाँ पिला के डालना होगा जैसे ही डालेंगे तो यह Auto Fill हो जाएगा यानि कि Auto Verify हो जाएगा और देख सकते हैं कि यहाँ पर आकाउंट सक्सेस्फुली जो है Open हो चुका है ठीक ह अब देखो यह जो टेलीगराम है ना यह as it is WhatsApp की तरह है जिस तरीके से WhatsApp में आप यूज करते हैं किसी के प्रोफाइल के अंदर जाते हैं मैसेज करते हैं चैट करते हैं यह as it is वैसे ही है मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ मालो किसी भी Contact के अंदर जाते हैं तो देखो same as it is वैसा यह open हो गया ना यहाँ पे जो है voice का यानि कि आप किसी को recording करके भी सकते हैं उसको यहाँ पे जो attachment है इसके अंदर है photo and video या फिर कोई files कुछ भी आप भी सकते हैं यहाँ पे message लिखने का option है उपर में call करने का option है तो मैं यहाँ पे message करके आपको दिखा देता हू है ना जैसे कि यहाँ पे मैंने हाई लिखा और send किया तो देख सकते हैं कि message चला गया और यहाँ पे single tick हो गया है सामने वाला का जब net on रहेगा तो यहाँ पे double tick हो जाएगा और same WhatsApp की तरह जब वो इस चीज को देख लेगा मेरे message को देख लेगा तो यहाँ पे double tick वो blue में हो कर सकते हैं तो कैसा लगा आपको यह वीडियो बतना जो नीचे comment करके अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना दोस्तों के साथ शेयर करना मत बुलना और अगर इस वीडियो के regarding कोई भी doubt है suggestion है तो कोई सवाल है तो नीचे comment कर दो 100% try करेंगा आपके comment कर reply करने का और अगर आपका कोई genuine सवाल हुआ तो आपके उपर एक dedicated वीडियो लेकर आजाओंगा guys सिर्फ आपके लिए यहाँ पर दो वीडियो का link दे रहा हूं जो भी पसंद है उस पर click करो and enjoy करो